नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल करें। नए वीडियोज देखने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें। साथी का है साथ यार मस्ती में चल जूमे याज चल यारा चल कुछ दमाल कर ले। मिलके ऐसा कुछ कमाल कर ले। दुनिया से अंदाज अलग हैं। मिलके ले हमारे चानल कर लेह चानल कर लेखने के लें। कहता है दिल सुन प्यारा अपना प्यार ये प्रीत याद करेगी दुनिया एक दिन अपने प्यार के गीत है हाल बोल मुझे मैं तेरे सपने सजा दू चांद तारो को तेरे माते सजा दू जग से जुदा है अलगों नगर अपना ये मिड़ प्यार है तू सबसे अलग सजना दुनिया से अंदाज अलग है अरररर अपनी यारों बात अलग है अरररर अरे साथी का है साथ यार मस्ती में चल जूमे यार तल यारा चल कुछ तमाल कर ले मिलके ऐसा कुछ कमाल कर ले है हम राजकुमारियों के स्वेंवर में जा रहे हैं ये बात तो ठीक है लेकिन वहां जाते ही किसी वामन पुरी राज में आप सभी का स्वाधत है वामन सामराज्य से संबंदिद 28 प्रदेशों से आए हुए सभी राजा महाराजाओं से हमारी ये विनिती है कि वो अपना नाम गाउं का अतापता पूरी जानकारी हमारी इस राज्य के महामंतरी या सेनापती को लिखवा दे यही राजकुमारिया है क्या ये राजकुमारिया नहीं राजकुमारियों के दासी है तुम्हारी बात पर मुझे जरा भी विश्वास नहीं हो रहा है अगर दासी इतनी सुन्दर है तो राजकुमारिय वीरों की धर्दी के बारे में तो सुनाई होगा अगर उस धर्दी पर किसी वीर ने जन्म लिया है तो वो पराक्रामी वीरों का वीर सिर्फ गजेंद्र है इस राज्य में ही नहीं संसार के किसी भी कोने में तुम लोग दिया लेकर भी ढूंड़ोगे तो एक ही वीर मिलेगा और वो और कोई नहीं यहीं गजेंद्र है मांते हो या नहीं हां क्या कह रहे है तु भी इसी का भक्ष ले रहे हैं तुने मेरा असली रूप अब तक देखा कहाए गजेंद्र तू मुझे मारेगा अगर मेरा दिमाग घूंग गया तो मैं तेरे मुंबे हाट डालकर अंधड़िया खीच लूँगा तब तक मैं तेरा मू देखता नहीं क्या कहा तुने दो अरज कॉमारा पॉवर को डारो जब क्या का बच गया वाजा संसार के सर्वशक्ति मान वीर गजेंद्र को अगर साक्षा ध्रीम किसे ना भी आ गई तो भी इला नहीं सकती पता है क्यों क्योंकि वो मेरे शिष्य है वामनपुरी सामराज्जी की राजकुमारिया पधार रही है सावधान सावधान एक गजेंद्र है उसके बारे में बात कर रहे थे और वो आ भी गया ओहू क्या बात कर रहे थे मेरी सुंदरता के बारे में बात कर रहे थे ना जब देखो मजाग करते रहते हो यह रहने दो रहने दो एक साथ में सब ने खापाऊंगा इसलिए राज महल में आकर वैं सबसे प्रसाद ले लूँगा तुमसे विभा करने के लिए हम चारों उच्छछे तुम किस से विभा करोगे सिर्फ चारों से नहीं, मैं तो इस राज्य की पाचों राजकुमारी उसे विवा किरने के बारे में सोच रहा हूं पर उनमें से सिर्फ एक ही मेरी महरानी बन सकती है वो कौन है वो मैं अभी नहीं बताऊँगा, राधा कहां है कौन महरानी बनेगी पता चल गया अब तुम चारों साथ में होना पर राधा साथ नहीं है इसलिए पूछा और कोई बात नहीं है चलो चलते हैं कर यृःट के लिए हुँ इस राजकुमारी आपने राजकुमार Gajänder की वीरता के बारे में सुना एक राज्म सेन राजा explosive कर्देर के के साथ उनकी लड़ाई हुई और उन्होंने उसे हरा आपको वहां होना चाहिए और आप यहां चित्र बना रही है सब कहते हैं कि आपके लिए राजकुमार गजेंदर ही उत्तमवर है मुझे इतनी जल्दी विवा नहीं करना है जो ऐसा बोलते हैं उनिको ज्यादा जल्दी होती है तुम जैसा समझ रहे हो मैं वैसी लड़की नहीं हूँ यह बात मैं कई लड़कियों के मुझे सुन चुप रहो राजकुमारी स्वयमवर में सब आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं आप यह किसका चित्र बना रही है राधा कृष्ण का कौन है यह राधा कृष्ण तुम अपनी बगबग बंद करोगे राजकुमारी ने कृष्ण को कितना लंबार सुन्दर बनाया है दिखने में खुबसूरत लग रहा है भगवान और शैतान दोनों ही लंबे होते हैं कि और यह जो कृष्ण है ना मेरी जानकारी के अनूसार मुझसे भी छोटा है ऐसा सुना था आप जिसकी बात करे आएं वो बाल क्रिश्ण थे रादा तुम मेरा चित्र बनाओ, तुम्हारा कृष्ण मैं हूँ, तुम्हारा चित्र भी सुन्दर बनेगा, और पती का चित्र बनाया है, जानकर सम्मान भी मिलेगा बिल्कुल भी नहीं, मेरे कमरे में पुरुष्य का आना मना है, ऐसा महराज ने आदेश दिया है वही तो यहां हो रहा है आपका मन क्या तो आप मुझे दासी बनाएंगे क्या महाराज मैरा जैसरसण अन्या है दो पत्नियों के होने से यहीं दशा होति है इसके लिए हम किसी शमा क्यों मांगूं महराज ने मेरे سाथ वीवाई से लिए किया क्योंकि उनका पूराज सुझके निन एक ही समय में मैंने तीन बच्चे नहीं दिये हैं किया मुझे अनता को देखते अपका हाभववाय बदल लेट था न कि यह क्यों刁 था पता है महाराज पर संद्धेख करने के लिए नहीं चैनल किसे किसे करवाना है हमें मत सिखाओ राज कुमार का जेंडर का विवा आप मेरी पुत्री से करवाएंगे इस आपने मुझे बचन दिया धिर से नीचे बैठ कर खाना है उठाओ उठाओ कहा गुस्ते में आकर मुझे भैक पते ना आपको मेरी गोद में देखकर बहुत से लोगों जो हो रही अभी तक राजकुमार्या नहीं आई मैं बेभी तक भाहि सोच रहा हूं कि वो क्यों नहीं आई आप सबी महानुभावों का स्वागत है इस वावनपुरी राज्य की पांच राजकुमारियों का आज यहां स्वेंबर आरभ होने जा रहा है इस मंदप में राज वहां आप किसे देख रहे हैं हमारी पूत्रियों को या मलिका को सब्सक्राइब थपड़ खाना है कि नहीं कि वामनपूरी की पांच राजकुमारियों के लिए उनके योग्या अनुसार भिन भिन प्रदेशों से हमारे महाराज ने अति उत्तम और प्रतिवाशाली वरों का चुनाव किया है वह भागिशाली कौन है यह स्वयम हमारे महाराज आपको बताएंगे हमारे पुर्ण वामन सामराज के 28 प्रदेशों से आएवे राजा महाराजाओं का अति पराक्रम शाली राजा धिराज यहां उपस्ति सवी वीरों का वामनपूरी में स्वागत है इस राजे की राजकुमारियों के लिए हमारी पांचो सुपुत्रियों के लिए उनकी वामने चुना है को कि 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 कुछ कि प्रद हुआ कि अति उत्त हे परमेश्वर पता नहीं क्या संकटाने वाला है दादा जी राजमाहल में जो शुबकार हो रहा है तुम लोग वहां नहीं गए उन लोगों ने आपको नहीं बुलाया तो हम वहां क्यों जाए ऐसा नहीं कहते बेटी तुम राजकुमारियों की सहेलिया हो तुम्हें वहां जाना चाहिए वह तो सब ठीक है किन्तु आप जैसे सोच विचार राजकुल के किसी भी सद्धस्व में है क्या हमें वहां जाने की इच्छा नहीं है जहां सम्मान ना मिले वहां क्यों जाए स्वयमवर का कारेक्रम अब कुछ शणों में समाप्त होने वाला है चारों राज सम्षाली युद्ध भूमी पर सबको पराजित करने वाला शूर वीर धीर शत्रू को मार का समराज की रक्षा करने वाला वामन सम्राज्य का अभिमान सर्वश्रेश्र शक्तिमान गजेंद्रनात हविश्य सम्राण यह विनबाद लजेंद्र की बराबरी कोई नहीं कर सकता पूर्णी मा के दिन हम सबका विवान इस्षित करते हैं तब तक इस वामन पूरी में हम जश्ट की गोश्टा करते हैं करते हैं करते हैं आवो बता देते हैं आज हम समाज को मिल गया परमिट भी सनम वाज अपने प्यार को चोड़ी यारा तेरी मेरी यर्शी होगी लोग कहेंगे आगये मिलने के दिन प्यार के खिलने के दिन दिन ये आज कहा बुलेगा ना कभी दिल आवो बता देते हैं आज हम समाज को मिल गया परमिट भी सनम वाज अपने प्यार को मिल आपने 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 प्यार को फोड़ी पेचार के चल दी हिसन मवाएंगे सब के सामन दुलहन तुझे बनाएंगे प्यार दूंगा तुझे इतना में जने जान सारी उमर जो भूले से भूले ना हमें जो भी देखेंगे वो खहिंगे वावा वावा आगये मिलने के दिन प्यार के खिलने के दिन दिन ये आज कहा भूलेगा ना कभी दिल आवो बता देते हैं आज हम समाज को मिल गया परमिट विसनम वाज अपने प्यार को सरगा मां ओ पननली साइड को सरगा मां ओ पननली साइड सरे गामाँ ओ पननली आज हम भर देंगे प्यार के सुड़ता लने प्यार के रंग सारे हम तुम मिले के यार हम भर देंगे प्यार के सुन ताल में प्यार के रंग सारे हम तुम मिले के दिल के सारे वरमान सदेंगे जब एक तूझे के हम तुम बनेंगे हमें जो भी देखेंगे वो कहेंगे वावा, वावा आगये मिलने के दिन प्यार के खिलने के दिन दिन ये आज कहा भूलेगा ना कभी दिल वावो बता देते हैं आज हम समाज को मिल गया परमिट भी सनम वाज अपने प्यार को जोड़ी यारा तेरी मेरी एर्शी होगी लोग कहेंगे आगये मिलने के दिन प्यार के खिलने के दिन दिन ये आज कहा भूलेगा ना कभी दिल पानी पानी अपे इती देर पानी मेरे के तरह जीनी भरा क्या अपे पानी पानी क्यों कर रहा है पानी प्यार जा सकता है तो क्या तुझे मिनरल वाटर लाके तो वाटर ही तो माँग रहा हूं पाटर थोड़ी माँग रहा हूं यह तो अच्छा हरी और अपने सब साथी का होंगे पता नहीं जिस तरह हम बच गए भगवान करें वो भी बच्जा मेरी माँ हमेशा कहती थी धरती पर ही रहे आस्पान में उड़ने का ख्वाप मत देख अपनी मा की बात सुनकर तु घर पर ही बैठा रहता तो यह नजारा कैसे दे मामी आया होगा वैसे तुझे के लगता है कहीं अंदमान निकोबार आलें तो नहीं है अंदमान हो या अंदर वियर हो हमें क्या लेना देना बहुत धूक लगी है चल थोड़ी पेट पूजा करते हैं वह अंदर हमारे लिए खाना बना का रखा होगा और स्वागत करें लो हम जए चफ вторży कोना मन एक लोड़ी रखां कि हर याल नहीं है ररें ररें थाओ ओ मुझे वह यालें है वह अंदर होगदा मैं यहालें है तूक एज़ हमें transit आहा है वहılarा है वहा ऊतलत है तो उाईग है लोग श्या मैं है जगता है कि यहां मत आओ वापस चले जाओ अगर यहां पेर रखा तो अपने फ्रॉन खोदोगे वो लोग तो आगे बढ़ते ही आ रहें शायद हो किसी मकसद के आ रहें मैं कहता हूं यहां से चले जाओ अगर यहां पर पैर रखा तो यहां से चीवित नहीं जाओगे चंदू वहादे सब बौने लोग है यार यहां से वापस चले जाओ यह वो देखो अपने गौतम और महमद अगर एक कदम भी आगे बढ़ा तो तुम अपने प्राण खो बैठोंगे तो हमसे ही बात कर रहे हैं महमद तुम बात करो हमारी बात सुनिये हमारा हेलिकॉप्टर क्रेश होकर समुदर में गिर गया हमें बचाहिए बचाहिए उनकी बात मत मानिये यह उन पिशाचुकी को क्या रहे हैं को सुना रहे हैं हमारी बात समझने की कोशिश किजिए हमारा यकीन की ₼ थैस अलूर और थोड़ी देर पानी में रहे तो मर जाएंगे हमाना यकीन कीजिए आप लोग हमें गलत समझ रहे हम पिशाच नहीं है अगर तुम लोगों की कदम यहां पर पड़े तो हमारे राचे का सर्वनाश हो जाएगा वापस चले जाओ यहां से हम वापस नहीं जा सकते हमारी सब्सक्राइब देख लिया तो हमें भी मार डालेगे यह आई और फौर कर दो आई कर दो कर दो कि आप कि आप यह शुद्ध है सेनी को इन पिशाचों को बांद कर उपर लड़का दो यदि दूसरे पिशाच यहां आएंगे तो उनके लिए सबक होगा कि यहीं पर पहरा देंगे और भी पिशाचा सकते हैं आये तो उन्हें भी मारकर इनके साथ लड़का देना बागी सेनिक पेरे साथ चलो मिया हमारे गौतमा और मुहमत को कितनी बेरामी से हमारी आंगों के सामने बागा एसी भाएने को मौत मरने के लिए बेचरे इतनी मुश्किल से यहां आये थे क्या भगवान का शुकर मानो कि हम उनके हाथ नहीं तो वह हमें भी मारकर उल्टा लड़का देते कि अपना हरी कहां है राम और शाम भी नजर ने आ रहे हैं कि अधिक हरी आ रहा है वो तीनों सामने खड़े हैं कि और एक पिशार हमें हरी को बचाना होगा कि इसके बारे में हमें राजकुमर को बताना चाहिए उन्हें बुलाओ मैं इसे पकड़े चंद वह जाल ले हां इसे पकड़ो चला नहीं चला ला याला बालो इसे बांदो एक हज़ोँ हरी अरहमें हरी हरी अर्ण हरी अर्ण हर अब शहरे होगा है अर्ण हरे हर भावर शाया है पता नहीं कि यह मैं हर आख तो में हर बता है रमेश भाई यह क्या मुहमद गौतम हम उन्हें नहीं बचा सके हैं यहां सब बौने लोग रहते हैं उन्होंने हमारे दोस्तों की जान ले लिए लगता है वो लोग फीर आ रहे हैं चलो यहां से चल्दू चल्दू चल्दी बागो अरे यार अपनी किस्मत में जो लिखा होता ना वही होकर रहता है इसलिए अपने साथ ऐसा हुआ पता अपनी बगवास बन कर मेरे लिए खाने कि एक वाटर तो साथ में ले आता थे रिए यावाद कैसी है अरे यार चंगल में मोहिनी और मली का कि गाना गाएंगी क्या ते यावाद चंगली जानवर हो की है चंकली जानवर ए खाना मत खाना मत क्यों यार जरी लिए है अरे अपनी जाथ दिखा दी मुझे भी देना नहीं दूँगा अपने मुझे भी भूग लगी है गुटली तो दे तुझे गुटली दूगा तो मैं क्या दूँगा या जल्दी चार्द चार्द चार्ड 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 लुक है ब इस जंगल पता नहीं कब क्या हो जाए मुझे विवा नहीं करना है कहा तो भी भाईया मान नहीं रहे हैं सोचा था शेर आएगा यह तो दो हिरने आ रही है हमारा विवा होने से पहले भाईया का विवा हो जाए तो अच्छा रहेगा कुछ विशी तरह आवाज आ रही है ना कोयल होगी दोनों लड़किया हिंदी बोल रही है तो सुन रहे की नहीं मतलब यह अपना ही देश है यार भगबार ने उन्हें हमारे लिए भेजा है तोता मैंना को लेकर भाग जाता है पता है यह लोग हमें देखकर भूत भूत चिला रहे हैं हमारी बात मान लिची हम इंसाने भूत नहीं हमारा विश्वास कीजिए नहीं मुझे विश्वास नहीं लेकिन देखो अब विश्वास करोगी यह मेरे पैर मैने उसे माना ना वो गिर क्या ना बूतों के वैर नहीं होते लेकिन मेरे पैर है मतलब मैं इंसान हूं डोलों भी इसी देश के बात कर रहे हैं वामनपूरी की भाषा है हिंदी नहीं किया यार पानीपूरी भेल पूरी बोल रही है कहीं हम इंडिया से निकलकर अफरीका यह यह आप तो नहीं पोच गए अवे चुपकर यह इंडिया ही है पंद्रा की खाड़ी और जूहू बीच यहीं कई होगा अरे मेरी मा पहली बार इतनी खुपसुरत लड़कियों को देखकर देवी मा समझ कर बोल रहा हूं हम इंडियन नेवी में काम करते हैं सुनामी में फसे हुए लोगों को बचाने के लिए अंदमान जा रहे थे अचानक हमारा हैली कॉप्टर समंदर में गिर गया लोगों को ब है यह तो पूत नहीं है यह तो पंदर है अरे देवी घृव हम इंसान है अंद लंबे कैसे हैं अगर हमें लंबा कह रही हो तो अभी जे कभी ता बच्चन खल्ली कि कया कहोगी हम लोगों की तरह इस गाउओ में दूसरा कोई लंबा नहीं है क्या हमारे वामन पुरी द्व तुम लोगों को देखा तो तुमारे टुक्रे टुक्रे खंतेंगे अब बुझे के पता वहां जाडियों के पीछे छुप जाएंगे उन्हें से दो राजकुमार गजन्दर ने मार दिया सूचना मिली है और भी पिछाश यहां चुपे इसलिए महराज न्यादेश दिया कि सभी दिशाओं में हम पहरा दे तुम्हें पकड़ेंगे तो तुम्हें कौन मचाएगा ती अधर चलो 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 चारो दिशा में पहर जो हमें उन लोगों से बचाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आप बुरा ना माने तो एक अहसान और कर दीजिए तीन दिनों से अगर हमें कुछ खिला देंगी तो हम आपका यह अहसान कभी नहीं भूलेंगे देखिए मना मत कीजिए प्लीज इन्हें देखकर बड़ मेशानी की क्या आवश्यक्ता है राजकुमारी राजमेहल में कोई भी शुप कारे करने से पहले गंधर्व के मंदिर में जाना चाहिए नहीं तो उस कारे में बाधा आ जाती है तोने साधारन मत समझो गंधर्व के आशिरवाद से यह आज भी हमारा देश दुरक्षित है और इतना ही नहीं गंधर्व को सुंदर करने आए बहुत पसंद है इतना ही तुम जानती हो देवी मा यह यहां क्यों आई है किसी भी पूरुष को गंधर्व के मंदिर में जाने की अनुमति नहीं है यदि कोई जाएगा तो उसका सर भट जाएगा यह अंध विश्वास य यह समाचार उस राजकुमार के कानों तक पहुँच गया जो महराज की पुत्री से विवा करने वाला था फिर उसने क्या किया पता है गंधर्व को यग्यकुंड में जोंकर उसे चला कर भस्न करने के लिए एक मंतरवादी को बुलाया और यह जब राजकुमारी को पता चल तब गंधर्व को बचाने के लिए मंतरवादी से उसने मूल मंतर सीख कर वो मंतर गंधर्व को सिखा दिया उसके बाद वो गंधर्व को कुछ नहीं कर पाया किन्तु क्रोध में आकर गंधर्व ने इस देश के सभी पुरुष छोटे बन जाएं बौने बन जाएं अगोर बन जाएं ऐसा श्राब दे दिया उस दिन के बाद से इस राज्य का नाम वामनपूरी राज्य हो गया राजकुमारी ने गंधर्व के प्राण बचाए इसलिए गंधर्व ने वचन दिया कि हजार वर्ष यहां की रक्षा करूंगा और यह भी कहा कि हजार वर्ष पूर्ण होते ही मैं यहां से चला जाओंगा आज 1000 वर्ष पूर्ण हो गये होते ही क्या सारे पूरुष फिर से लंबे हो जाएंगे सच्चे मन्से प्रार्थना करने से ऐसा हो सकता है और तुम जैसी तरुन कन्याओं की प्रार्थना गंधर्व अवर्ष्य सुनते हैं इस लिए तुम लोग यहीं रुको आईये राजकुमारी इस मंदिर में कितने वर्षों से पूजा नहीं हुई है यह जगह कितनी सुन्दर है यह मंदिर के अंदर कितने सुगंध आ रही है यह सुगंध मोगरे जैसे नहीं लगती क्या यह गंदर्व की सुगंध है गंदर्व हमारी मनों कामना पूरी करना क्यों मलिका सच में कंदर्व इतने लंबे हैं क्या मैंने भी थोड़ी उन्हें देखा है मैंने तो सिर्फ उनके बारे में सुचा था इधर सेफ रहेंगे पर यहां भी खात्रा है बाते मत करो उन्होंने सुन लिया तो गड़ बड़ो जाएगी कंदर्व जी आप ही मेरी मनों कामना पूरी कर सकते हैं धल मिठाई सब कुछ रख दिया है इसे सुविकार करके हमारी मनों कामना पूरी कर दींजा गंदर्व ची के बारे में बताते समय ये किसी राजकुमारी से प्रेम करते थे ऐसा ताधी माह में बता रही थी ना उस राजकुमारी की मुर्ती भी यहीं कई पर होगी आओ चल कर देखते हैं नहीं मुझे डर लग रहा है इसमें डरने की क्या बात है चल हम चल कर देखते है मुझे एक अच्छा सवर देना तरून कन्याओं की प्रार्थना आप जट से सुनते हैं और पूरी करते हैं समयने सुना है मेरी उमर की सभी कन्याओं का विवा हो गया है किन्तु मुझ में ऐसी क्या कमी है जो मेरा विवा नहीं हो पा रहा मेरी उमर कुछ ज़्यादा तो नहीं है इस वर्ष किवल चालिस की हो जाऊंगी मुझे भी औरों की तरह अपने पति को गोद में उठाकर घूमने की इच्छा होती है महाराज बहुत दिनों से मेरे पीछे पड़े हुए है यदि उनसे मेरा सम्मंद जुड़ गया तो मेरे जीवन के सारे कश्ट दूर हो जाएंगे मैं आप से कुछ ज्यादा तो नहीं मांग रही हूँ क्या आप मेरी चोटी से इच्छा पूरी नहीं करेंगे महाराज स कितनी संदर मुर्थी है ना ऐसी मुर्थियां यहां और भी होगी आओ चरकर देखते हैं नहीं राधा घर चलते हैं गजब हो गया गंधर्व जी ने मुझे आशिरवात दे दिया उन्होंने मेरी प्रातना सुन ली हे भगवान क्या कहूं क्या कहूं मैं गंधर्व के सामने खड़ी होकर अपने लिए एक अच्छे से वर की प्रातना कर रही थी तब अचानक मली का कहकर आवाज आई साक्षाद गंधर्व थे मेरे सामने उन्होंने कहा मैंने तुम्हारी प्रातना सुविकार की और उसके बाद प्रसाद लेकर चुप-चप चले गए जूट मत बोल मैं और जूट यह सब सच है क्या माना कि पूरा सच नहीं है लेकिन आधा तो सच है ना विश्वास नहीं होता तो आईए मेरे साथ आए आईए आईए वो काड़ूस फूल को तो छोड़ इसे देखकर लगता यह टोकरी भी खा जाएगा रमिश भाई हां कि अगी हार भागो है है अब्सक्राइश कर विसमारी है इक कि अलगा है हाच हाँ और था सब्सक्राओ घंट करण चलो वहां चल कर देखते हैं यह किसके दौड़ने की आवास थी हाँ आवास तो आई है भगवान फिर से मोग्रे की सुगंध आ रही है मोग्रे की नहीं गंदर्व की सुगंध है गंदर्व हमें कुछ नहीं होना चाहिए हमारी रक्षा करो अचानक से शरी ठंडा पड़ गय है भगवान यह उनका है किसका गंधर्व का डराओ मत मैं पहले से डर रही हूं यह अवश्र तुमारा भ्रह्म है तो फिर सारा प्रसाद किसने खाया होगा पता नहीं है भगवान मुझे तो बहुत डर लग रहा है चलो हम सब चलते हैं राजकुमारी चलो ना चलो मैं गंदर नहीं हूँ मैं भी आप जैसा इंसान हूँ यह अपनी जान बचाने के लिए चुपकर बैठा हूँ हमारे साथ आये हुए दो लोगों को आपके आपके लोगों ने मार दिया मुझे देखेंगे तो मुझे भी मार देंगे महरबानी करके उन्हें कुछ मत बताई शुणन हे मेरी बात के विश्वास कीजिए मेरा नाम ह्रि है इंडीयन नवी में हहलिक्विप्टर पाइलिट है आपको मेरी मेरी rape का वुश्वास नहीं हो रहा है नहीं गंदर इखिय क्या हूँ है मैं puedhurgh writer key ने देख लिया अरे अब क्या करें Nobel कुछ नहीं हो सकता देखिए अब मैं आपको कैसे समझाओं भगवान के लिए मेरा विश्वास कीजिए मैं गंधर्व नहीं एक आम इंसान हूँ यहां अपनी जान बचाने के लिए छुपकर बैठाओं प्लीज मेरा यकीन कीजिए अब यहां है हमने आपको कहा कहा नहीं जोनदा आपने उन्हें देखा क्या किसे गंधर्व को साक्षा गंधर्व यहां आये हुए हमारा रखावा प्रिसाद भी उन्होंने खा लिया अब एक शन भी हमें यहां रुखना नहीं चाहिए मैंने तो पहले ही कहा था ना सुन्दर तरुन कन्या को देखते गंदर्व सूरंत आ जाते अब यहां और थोड़ी देर रुखे तो पता नहीं वह हमारे सब क्या करेंगे चलिए चलिए यही मिला था क्या गर्मा गरम चावल डाल चिकन बिर्यानी मटन बिर्यानी सीख कबाब पराठा ऐसा सब बढ़िया आइटम लाना चाहिए था ना यह क्या गाय बकरियों का खाना लेकर आ गई उंगली दी तो अब हात पकड़ रहे हो क्या हात मांगू तो तो कि क्या आकर नहीं है तुझ में पड़ा लिखा है ना तुझे शराफा से बात करने नहीं आती हम इनके घर महमार मन कर आए अगर यह कुट्ता बिली भी खिला है तो बकरे का मटन समझ कर खा ले वो छोड़क प्रिशने अब नहीं भी और सबको मेरी आवशक्ता है शेर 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 कहा है मेरा कोहता क्यों उफेषान को सर काटूंगा हो खै के बरने इस अवाज कैसी माले पर बिली होगि हम माले पर बिली सबने और इना कोहता तो और भाड़ेंह तेती यह अब है हम यह मेरे आत Yes यह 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 साब कहां से आ गया फिर से दिखता हूं देखता हूं कोईता मिल गया अंदर से दर्वाजा बन कर देना अगर मैंने उन पिशाचू का सर नहीं काटा तो मैं अपने पडोसी की उलाद नहीं यह कॉमपस काम करता है क्या हम कहा है जर बताना साथ वेस्ट मेरे हिसाब से हम शायद आंदमान के किसी आसपास के आइलेंड पर हैं इस आइलेंड का जिकर किसी भी मैप में नहीं है मतलब हमारी कहानी यहीं खत्म हो जाएगी क्या कुछ नहीं कर सकते तक्दीर में बचना लिखा होगा तो बचेंगे हमारे साथ समंदर में जहां आज़सा हुआ वहां बहुत बड़ा भावार था और उसी वज़़े से हमारा हेलिकॉप्टर गिर गया एह हरी वो लड़की ह हुमारे बारे में सबको बताएगी तो नहीं न गड़ लग रहा है नहीं बताएगी अगर बता दिया तो क्या करेंगे तुमने अब तक खाना नहीं खाया रहा था मैं बाद में खा लूगी माँ जब से तुम मंदिर से आई हो तब से देख रही हूं तुम बहुत खोई-खोई सी हो ऐसी कोई बात नहीं है मलीका की बात सुनकर तुमारे मन में डर बैट गे अरे मैंने ऐसा क्या कहा हमारानी जी आप राजकुमारी से पूछे वहां जो फल खाकर फल खोदी खाकर गंधर्व ने खाया बता रही है मुझे तो तुम पर पहले ही से चलका थी मेरी बात का जानती हूं ज्यादा नाटक मत कर किसी आपको दिखाना नाटक प्रभू मेरी बात का कोई विश्वास नहीं कर रहा मैं क्या करूं तुमने गंधर्व को देखा क्या कहा मेरी आंकों के सामने ही तो खड़े यही बात तो हम बहुत दिन उसे अपने पत्नियों से कह रहे हैं परंतु वो दोनों मानती ही नहीं नीची जुको धपड़ नहीं मारें तुम्हें चुमा देंगे आओ आ गई यही देखना बाग ही रह गया था दो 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 रानि तु कुछ भी कहले यार देखना वो जरूर यहां लेकर सबको आएगी किसी पर वरोसा नहीं कर सकते यहां किसी अंजान जगप पर आकर फसें और उपर से हम जिसे जानते नहीं उस लड़की पर वरोसा करके वो बहुत अच्छी है वो किसी को नहीं बताएगी ऐसा हरी की ब काली जबाने जो मैं कहता हूं वो होता ऐसा मेरी मा कहती है मैंने कहा था न वहीं लड़की आ रही है अब देखना पूरी फॉस लेकर आई होगी अब हम नहीं बचने वाले उसके साथ कोई भी नहीं है वो अकेली आई है जरा देखिए हां यार सही है अरे वहां सच में अके कुछ के आओ जाओ जल्दी जाओ जाओ ठीक है हो सकता है उसकी मदद से हम यहां से निकल जाए मैं मैं तो डरी गया था मुझे लगा आप सबको लेकर आएंगे वैसे आप अकेली यह आई है ना भरोसा कर सकता हूं आप यहां इस वक्त यह क्या है आपको भूग लगी होग कि मुझे पता है इसलिए लेकर आई हूं वो खाना लेकर आई है ऐसे क्यों देख रही है वो क्या है ना लंबे चोड़े गंदर्वकों में अब तक सिर्फ अपने सपनों में ही देखते आ रही हूं पता है आप हमारे गंदर्व जैसे ही लगते हैं आपको छो कर देखूं क्या क्यों शंका दोर हुई हो गई फिर भी आप मेरे लिए हमेशा गंदर्व ही रहेंगे आप भी ना ठीक है आपके मर्जी मैं हरी हूं मंबई से आंदमान हम फ्लाइक कर रहे थे और रास्ते में अ सौरी यह सौरी क्या है वो मैं ऊड़ रहा था हेलिकोप्र में ऊड़ रहा था वो नश्ट होकर समंदर में गिर गया और मैं तेर कर यहां आया अब समझ में लग तो नहीं रहा बहुत तेर हो गई है आप यह खाना खा लीजिए मैं चलती हूं हां यह सिर्फ एक आदमी का ख मैं हूं रमेश गंदर्वन मैं जोसेफ गंदर्वन मैं चंदर शेकर गंदर्वन दर्यमत हम सब दोस्त हैं आईए उनसे मिलवाता हूं अपने मंत्रों की शक्ति से वो पिशाच हमारे गाव में नहीं आया ऐसा कहकर पूरे गाव में राजगुरु धिंडो रापीट रहा है मैंने दो पिशाचों को मारकर उल्टा लड़का दिया इसलिए उन्हें देखकर बाकी के पिशाच डरकर भाग गये यह बात उस मुर् की लग रही है कहीं वो चुड़ेल मोहिनी तो नहीं है क्या चुड़ेल मोहिनी वहीं रुख जाओ यह तो राधा है आधी राध को गंदर के मंदिर के पास राजकुमारी जी कहीं गंदर के साथ उसका कुछ यह बात सच तो नहीं राधा रादा तुम यहां क्या कर रही हो तुम यहां पर क्यों आई सपनों में आकर गंदर्वा मुझे पुका रहा है पुका रहा है मुझे पुका रहा है मामा जी पुका रहा है मुझे चुटो उस गंदर्व ने मेरी राधा के साथ कुछ किया तो नहीं होगा अगर कुछ किया होगा तो मैं उसके पैर तोड़ देंगे यह कह रहा था थोड़ी दिर में सब कुछ पुता चल जाएगा कहिए राजगुरु विशें बहुत गंभीर है गंदर ने हमारी राजकुमारी को कस्त पहुचाया क्या इसका कोई उपाय नहीं है आप घबराओं वह सब कार्य मैं समाल लूगा हमें धन देना इस बारे में किसी को पता नहीं देखिये मेरे कहने का यह अर्थ नहीं था अगर आप बुरा ना माने तो मैं बात बताओं बताइए राजकुमारी जी और गंधर्व दोनों एक हो गए होंगे अर्थात अर्थात उन दोनों में वो तो नहीं हुआ होगा मुझे बस इस बात का संद्ध है यही बात है हम समझे नहीं नहीं समझे यदि कन्या मिल जाए तो बस वो उनके संग संभोग किये बिना नहीं छोड़ता पैर भारी कर देता अब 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 आगया दीजिए यह स्वयम तो चुप नहीं रहेगा मामा अब राधा के आलत कैसी है आलत कैसी मतलब ऐसे पूछ रहा है जैसे उसे कुछ हो गया है चोटी सी पूजा करेंगे सब ठीक हो जाएगा आप उसे कुछ चुपाने का प्रह आपके सामने आ जाएगा कि सच की बात कर रहा है अब सीधी तरह से बता दीजिए अपनी होने वाली पत्ती के बारे में ऐसी बाते करता है समझदारों की तरह बाते क्या करो मामा जी मुझे उनसे यह सब पूछना ही नहीं चाहिए नहीं नहीं गजेंद्र जो भी काम करता ह और अब तो किया मली का में जी राजकुमार जी राधा अब बताने जैसा कुछ नहीं है तुम मेरे एक मदद करोगी राधा से मिलना चाहते हैं कुछ करो ना इस समय राधा से कोई नहीं मिल सकता ऐसा आदेश मेरा कष्ट कोई तो समझो उस गंधर्व के कारण उस पर ऐसा स अब मैं चलती हूं राजकुमार जी मलीका ज़रा रुको जी राजकुमार जी उद्गाटन हो गया क्या कहां मतलब वह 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 गया गया ऐसी बात पूछकर आप तुम लोगों का यहां क्या काम है अपने कख्ष में जाओ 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 तुमने मलीका से ऐसा क्या कहां निरलच कहीं का इसका मतलब मामा के जैसा ही भांजा अच्छा हुआ मेरी बेटी के साथ संबद नहीं जुड़ा फिर मुझसे गलती हो गया तुम आपको कब से कह रहा था तुझे तुम्हें राधा तुन्हें गंधर को सच मुझ देखा क्या मैंने देखा उससे देखने में बहुत सुन्दर है हो गया अब गजिंद्र का क्या होगा भगवानी जाने हां यह तो भगवान जाने शमा करे बीच में आने के लिए ख्षमा करें राजगुरु ने कहा था राधा को आराम करने दीजी आप चाहिए मैं हूँ यहां चाहिए बात में बात कीजिए आप भी चाहिए मैं राजकुमारी का ध्यान रखूंगी राजकुमारी जी आपने सच में गंधरव को देखा है क्या उस गंधरव का पैर जमीन पर नहीं टिकता ऐसा सुना है क्या ये बात सच है नहीं मेरे गंधरव का पैर तो जमीन को छोड़ा था मैंने खुद देखा ये भगवान आए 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 सावरी मोहिनी प्रेम के रंग में रंग गया ये दिल धल गया ये मन प्रेम के रंगों में सावरी मेरे तेरे ही रंग में जल गया ये दिल रंग गया ये दिल दिम के रंगों में सावरी मोहिनी सावरी मोहिनी सुआती दिल गया ये दिल दिल गया ये दिल दिल आग ये दिल गया ये बिल में प्रेयसी जीवन मेरे हो तु तु ही तु सांसों के बन से के दुन में तु है पाना शाम मेरे हो तु तु भरही सदा से सजन्ना अधरों में है चंचल चितवन ये तेरा चंदन की तरह ये बदन तु में रंग दे बारी चुने रिया मेरे साम मेरे के शर्म सजना कि माना डालूंगा किसे गंदरों को गंदर वकना है तु आसमान को देखने जितना लंबा रह गिया वह मेरी संपती के पीछे क्यों पड़ा है उसके लिए देवलोग की अपसराइं भी तो है ना सही का और वेशी मेंका रंबा तिरो तमा इन मेंसे किसी के साथ रासलिला रचनी चाहिए ना वो छोड़कर हमारे वामनपूरी की गनियाओं के साथ संबंद रखता है ये सरासर अन्या यह उसे क्या लगता है हमारे राज करता है और मैं भी मतलब मैं चाहता हूं आपकी पत्नी प्रेम तो एक मायावी दरपण की तरह है बच्चे कौन केता है यह नाशे में कुछ भी बोल रहा है बुद्धे की बात पर ध्यान मत दीजिए कौन है यह मुझे क्या पता है पता नहीं क्या स्वामी यह तो तीरत के कन्या सी एक सुन दर तरून कन्या रात के समय गंधर्व के मंदिर में यदि अकेली जाति है तो वह गंधर उसके साथ मंदिर में घंटी बजाए गाए यह नहीं चसे करें कि तुमुझे अवसर मिले तो मैं उसके संग अवश्य सब कुछ करना चाहूंगा गेंद्र तुम का और राजकुमारी इतनी रात को यहां आई हैं यह बात अगर उन्हें पता चल गई तो मेरा सर धड़ से अलग कर देंगे आपने कहा था कि यहां से निकलने में मलीका ही हमारी मदद कर सकती हैं क्या आप चाहती हैं कि हम यहीं पर मर जाए अगर बचना है तो अपने पैर काट क यहां के पुरुशों की तरह बॉने बने बापरे कैसे काट सकते हैं कमल असन को कॉंटेक करने से शायद हमें कुछ आइडा मिल जाए बहुत अच्छा एडिया है यह लोग तो नहीं समझते हैं लेकिन तेरी अकल भी घास जड़ेगा अगया आगया आगया पराक्रमी घजंद उसे जल्दीसे बार भेज जर्वाज खोल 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 बोला तुडराज कोलता हूं हूं थो डर्वासा खोलता हूं है मैं maior ficar कर अंदर आ जाऊंगा अगर अंदर parks अंधे यह वाया जाए हम चंगः उसे भचाने के लिए मैं अपनी जानबी दे दूंगा एठ र तो फटा ही नहीं इतने दिनों से तु सब को मुर्क बना रहा था है आज में तुझे छोड़ूंगा नाइंग देख लूँगा उसे क्या छुपा रखा तुरे मेरी राधा को को आने तुझे पता है वो इस गजेंद्र की होने वाली पत्नी है वो मेरे लिए सब कुछ है सिदी तरह से मेरे हवाले कर दे द्रोही नहीं दो में तेरे टुक्डे टुकडे करके चिल्कवओं को खिला दूंगा इस गजेंद्र का क्रोट तुने देखा नहीं है मैं ते रास तुह मिटा दूंगा हाँ आदमी का कद बढ़ा होने से कुछ नहीं होता दूसरों की संपती की आशा नहीं करनी चाहिए तू खुद को बगवान सुमजता है बगवान का काम लोगों की जोली भरना होता है और तू मेरी जम्पदी पर दाका डालता है अगर तू रिक बाप की वाला दे तो मेरे सामने आख सामना कर सामना कर कायर कहीं का सामने आकर मुझसर फिरिटों मैं नहीं चुनुगा तुने मुझे पर आथ उठाए बाता कर मेरे लोगों को पता चली तो तुझे चला कर भस में तेरा नमुनिशन मिटा कर रख देंगे आध तेरा किसाद ख़त्म की बिना में यासे नहीं जाओंगा का मेरी बोतल भी अड़बना चाहता है दूसमर की मेनद का पर खाने वाले तेरी कोई वाकाद नहीं है जा साले बोतल भी रख ले मगर मुझे मेरी राधा वापस कर उसे लिए बिना मैं यहां से नहीं जाने वाला तू क्या करता मैं भी देखता हूं मसता है थोड़ी दूड़ी मार मुझे नहीं किसे पीने की पड़ी है और वहां वो शैतान हिलने का नाम नहीं ले रहा अब हम क्या करें बुरुष अंदर आते हैं तो उसका सर फट जाता है मैं कितनी देर से बैठा हूं मेरा सर फुटा क्या यह बात मैं सब लोगों को बता द अब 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 करवा कर आप हमें कंगाल बना कर चुड़ेंगे सब्सक्राइब करना होगा उसके पूजा करके उसे वहां बुलाना होगा इसके के वपरात के लिए उसे यहां से भगा देना चाहिए जो नारी की इज़त के साथ खेलता है उसकी पूजा नहीं करनी चाहिए उसके मंदिर की मरमत करवाइए या कुछ भी किजे मुझे फर्त नहीं पड़ता अगर महराज मुझे आज्या दे तो वामनपूरी के विरों को ले जाकर उस गंधर्व का अस्तित् लग रही है क्या है मलीका हम एक शमा करें महराज आपकी बात को काटकर कुछ कह रही हो महराज दया करके बुरा ना मानिये मलीका तुम अंदर जाओ सरके होते हुए दुम नहीं इलाते किसी भी संकट की घड़ी में राजमहल के रहवासियों को बोले का पूरा अधिकार है अपना मुँ बंद रखो आउ मलीका निसंकोचो कर जो बताना है बताओ गंधर उसे चुटकारा पाने के बारे में राजगुरु यदि कुछ नहीं कर पा रहे तो राजगुरु को सिधा करने के लिए उन्हें बुलाना सही होगा उन्हें बुलाने की कोई आवशक्ता नहीं इसका निर्णे सिर्फ हम करेंगे यंग्य करवा करवा के धन लूटने के लिए ये बैठे हैं न तो बाहर से किसी को बुलाने की क्या आवशक्ता है आवशक्ता है हो सकता है नए लोगों को बुलाने से कोई उपाई निकला है मलिका जल्दी से उन संत महात्मा को बुलाओ यह महराज का आदेश है हरियो स्वाहा हरियो स्वाहा हरियो भगवान करी संत महात्मा लोग राधा को जल्दी ठीक करें आईये महात्मागंड इस वामन पूरी में आप सभी का स्वागत है आसन ग्रहन कीजिए नहीं महराज हमें बैटे के लिए मत कहिए हम खड़े होकर पूजा करेंगे तो ही सफस्वोगी तब तो फिर आप अपनी इच्छानों सारी कीजिए हरियो यह क्या आप सबकी कमर पर यह कुबर जैसा क्या निकला है यह महराज यह ज्यान का कुबर है बच ज्यान का कुबर हमने बैलों के कुबर के बारे में तो सुना हुआ है बरसों की बड़ी तपस्या के बाद वह इश्वर हम पर फ्रसन्न हुए और हमें ज्यान का कुबर दिया कुंडलनी कुंडलनी अरियो मुझे इन चीज उबर विश्वास नहीं है जिस दिन ये ज्ञान का कुबर भटेगा उस दिन हम समाधी ले लेंगे तक महाराज जो भी पूछेंगे हम अपने ज्ञान के कूबर से उत्तर देते जाएंगे कूबर हो नहों क्या फर्क पड़ता है बस अमारे संकट दूर हो जा महाराज की जांग पर तिल है अमें फसा दिया मलीका कि तुम्हें कैसे पता नहीं वह संत महात्मा हुने का है तो सची होगा न बहुत अच्छे मलीका dość Bill अकुछिं आपके रख्षा कर रही आपके जीवन का सोभा क्या है वो राधा नहीं लक्ष्मी है वह महानक्ष्मी का उतार उस कन्या के शरीर में गंधर्व ने प्रवेश किया है उस कमिने से आप छुटकरा दिला सकते या नहीं बताओ आप नहीं कमिना नहीं कह सकते कहना है तो रास्कल कहिए या स्टूपिट कहिए क्या कल रात को आप गंधर्व को देखकर डर कर भाग नहीं गए थे क्या आपने गंधर्व को देखा या नहीं बताएए देखा आप उस मंदीर के पास कभी मत चाहिए यदि आप गये तो जीवित नहीं लोटेंगे अब तो हम पर विश्वास हुआ ना तो आप राधा के शरी से घंधर्व को बगा देंगे तो पूर्ण विश्वास होगा संप लोगों की परीक्षा ले रहे हैं हम ट्विंकल ट्विंकल लेटल स्टार्वाद गर्दर वाट यू अब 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 आउट वर्ल्ड तो हाई आए दाइमंड इन दे स्काइए मां मेरे शर्री से कुछ बाहर निकला ऐसा मुझे मैसस हुआ अवश्य गैस होगा वो गंधर वुड़न चुह हो गया अब तुम्हें पूरी तरह ठीक हो गई मेरे प्रती तुम्हGrains ज़रा भी कम नहीं हुआ ना वो पहले जितना ही है ना रधा हाँ पहले जितना ही है हे भगवान भगवान की खुरन से तुम ठीक हो गई भगवान नहीं वहां की अवतार समान इन रुय संतों कि कृपा उचति ह अब हम आपको कहीं नहीं जाने देंगे आप हमारे राजगुरु बन जाए हम आपके अनुसार ही चलेंगे आप जाए कहीं जाकर खेती बारी कीजिए लेकिन महाराज कर रहा है तुम इतने दिनों से कुछ हमती महाराज को इसासे करें हुम में होते होई सकट नहीं आएगा अब आसमझ रहाão आप जो कह रहे है मैं समझ रहा हूँ राज- गुम्रादा के दुर्ण को लिए मैं कोई भी सहायता करने को तयार हूँ यहां उचे लंबे पुरुषों को सब पिशाच मानते हैं कई वर्ष पहले इस करने नहीं हुआ था अब इस सत्य को बदला नहीं जा सकता तो फिर हम क्या करें उनकी द्रिश्टी आप लोगों पर पड़े बिना सुबस इत्व होगा बले लोगों का साथ भगवान कभी नहीं छोड़ता आप तो यही कहेंगे सुनामी से कितने भले लोगों की मृत्यू ही आपको पता है क्या तब कहां गया था आपका भगवान ऐसा नहीं कहना चाहिए क्योंकि हर बात के पीछे कोई नकोई कारण होता है अब म कि शायद कुछ गरबर होगी चाकर पूछ किया कि क्या हो राधा अचानक इस तरह मुझे आपको देखने की इच्छा हो रहे थी इसलिए चलिए आई अपने गंदर्व का पूरा रो मैं यहीं तो आकर देख सकती हूँ आपको यहां नहीं आना चाहिए था राधा मुझे वहां रहना अच्छा नहीं लगता वहां मेरा एक एक पल एक एक साल की तरह करता है हाँ मेरा भी अगर आप नहीं होती तो आज शायद में जिन्दा नहीं होता जन्मो जन्म तक आपने मेरी जो मदद की है उसका ऐसान मैं नहीं चुका पाँगा ऐसा गएकर रिष्टा खतम करना चाहते हो तो और क्या चाहती है आप मुझे आपकी पत्नी बनना है सच कहूं तो जब आपको पहली बार देखा तभी आपको जिवन साथी बनाने का फैसल सब लोग प्रतिक्षा कर रहे हैं क्या बात है बताईए राजकुमार क्या बाते बताईए ना क्या बताऊं मैं इस वामनपूरी में ऐसी घटना इससे पहले इससे पहले कभी नहीं होई वामनपूरी में जो नहीं होना चाहिए वो होता रहेगा मैंने कहा था ना क्या हुआ यह मेरे प्रीये जनों मैं आपको एक दुखत समझा सुनाने जा रहा हूं ध्यान से सुनियेगा गए चार दिनों से हमारे महराज और चार सनिक लापता है दीद और राज हमारे सेनिक महराज और लापता सेनिकों की खोज में जुटे हुए है ऐसी संकट की घड़ी में एक जूट होकर समस्या का सामना करना हम सब का कर्तव यह है महराज को ढूड़े भीना हम शांत नहीं बैठेंगे वामनपुरी महराज की जय हो वामनपुरी महराज की जय हो वो संको कहा है दो तीन हो गए बंदवार अब तक नहीं खुले महराज को वापस लाने के लिए विशेश पुजा कर रहे हैं तुम लोग ऐसे पेश आ रहे हो जैसे किसी टूर पर आये हो महराज के साथ हमने जो किया है यह बात अगर लोगों को पता चल गई तो क्या होगा मालूम है वो यहां किसी भी वक्त आ सकते हैं सवाल पर सवाल पूछते जाएंगे पूछा कि महराज कहा है तो हम उन्हें क्या जवाब देंगे शकीरा का डांस देखने गए बोलेंगे देखो बात बहुत सीरियस है मजाग से काम नहीं चलेगा हां उनका तो यहां पर कोई शत्रू भ अपने फित्रिष्टी से मैंने कुछ देखा वह मैं अपने मुझे कैसे बताओ हमारे महराज आपने क्या देखा हमें बताएं बताएं क्या हुआ महराज को मैं जीवित कर सकते हैं कर सकते हैं उनकी आत्मा भी यम्लोक नहीं पहुंची उन्हें लंबा मार्क सिद्ध करना है उनकी आत्मा को मैं वश्मे करूंगा अपने साथ ले आऊंगा और यह केवल मैं ही कर सकता हूं उनकी किस्मत में सलाम अपन का अजी पोट्टी पताना है पकतकाम अपन का घरबार हुआ इश्क मैंने लाम अपने का अरे पो अब तुम लोगों को कैसे समझाए हम सब समझ गये अगर हम वहां आये तो हम मारे जाएंगे यही बात है ना हम वहां जरूर आए और तुम्हारे लोग हमें देखेंगे लेकिन कुछ नहीं करेंगे कैसे वेट एंड सी क्या बस देखती जाना स्वामी जी का एक्प स्वामी है अरे बाब्रे पूरी अगए जाक दर्माजा खूल रुप्जा अभी मैंने वाम! मार नहीं है मैं जब तक राजगुरु था तब तक इस राज्यवर कभी कोई संकट नहीं आया किन्तों इनके आने से महाराज ही अद्रिश्य हो गए राजगुरु ने अपनी दिव्य द्रिश्टी से वो हम सब जानते हैं ज्यान के कुबर से हमें सब पता चल गया है वो दिव्य द्रिश्टी नहीं कौन द्रिश्टी है आप बिल्कुल मग घबराईए अड़कम दरकम दोम दड़ाका लेतर फितर महराज अभी भी जिवित है आप उसके अंदर क्यों बैटने से ध्यान बढ़ता है एक बार बहार निकलिए जाबे मरेले कहा यह संत्त लोगों की भाशा है जाबे गंदी नाली के किड़े चल निकल यह सुनते में मार क्यों नहीं आप छब मेरे यंगने में तुम्हारा क्या काम है कब मेरे कुम्हारा क्या काम है आप आप तो कपड़े पहन कर मर्दों की आवाज में गाने कारा है अगर को देख लेगा तो अरे तू भी तो मर्द आवाज बात कर रहा है तूंत का गटटो बदल लिए लेकिन आवाज का थैंड मेरे करन चुनाएंगे वो मेरे आरासू का तुस्से बद लेंगे तेरे पुरे सामराची को मिट्टी में मिला देगे तेको रहूल तुम्हें मेरी जैसी लड़की कहीं नहीं मिलेगी मेरी आदा मेरी खूपसूरती पर पूरी दूनिया फिदा है कि अब बस करो अरू बदली आवास भी बदली हो नाम का क्या जो भी पास आजा करेक्ट तुम चंद्रमुकी और महें इंद्रमुकी ठीक है इतना खुश मत हो ना नाम बदलकर रूप बदलकर तुम लोग ऐसे कन्याई नहीं बन सकते कुछ आवास आ रही है किसी के तडपने जैसी आवास आ रही है शायब कोई जाड़ियों के पीछे चुपा परिनिता तुम और यहां पिशाचों ने तुम्हें बंदी बना कर रखा था नहीं महराज मैं आपके बेटी परिनिता नहीं हूं महराज तुम्हारा नाम क्या है रमा क्या रमा मेरा नाम रामेश्वरी है बहुत अच्छा राम है राजमहल में पहुंचते ही तास को भेज देंगे अंधेरा होते ही तुम नहाद होकर आ जाना कुछ खास काम है ज्यादा देर मतलगा ना वह तो ठीक है पर महाराज आपको इसमें बंद किसे किया यह सब उन पिषाच है क्या इसे पता चली उन्होंने इस पीपिए हैं बंद कर दिया आरह्महली बचक कर निकलने से पहले हम उनका सर काड़ sting महाराज उनकों को मैंने अपने आखों से देखा वह यहीं से जा रहे हैं उन्हें कि दूंगी हो क्या बोलो नहीं है वह मंदिल की उससब में गए होंगे यदी हम तुरन जाये तो नहीं पगड़ सकते हैं किया नी चले माँ किया नी कले माँ क्या खूब सूरत है ये शमा रामा रामा है क्या ये ड्रामा उई माहराम उई माहराम मुट्डा ने गिया मेरा जीना हराम चिंग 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 रामा, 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 है क्या यदि रामा पुई महरो, पुई महरो, पुण्डुने दिया मेरा चीना हरा दिल तो है एक आशिक कहे, किसको दिल दे, किसे दे नहीं भुस्न तेरा शोला, तु खुद हबम का गोला, फिर क्यों न कोई तुझ पे मरे हारे हा, हारे हा, तु कहद को बना लू, तुझे अपने दिल की रानी, ऐ गुल पदन यही खडे, खडे हारे हा, हारे हा, थाम जरा थाम गड़ी आने तो दे, फिर मैं खुद ही कहूंगे दुझे आ, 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 आ क्यों है पेताब अभी से मेरे यार, जरा पेचनी कावी तो लेले मसा रामा, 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 है क्या ये डिरामा कुई माहारा, कुई माहारा, पुंडो ने गिया मेरा जीना हरा चिंक चिका, चिंक चिका, रामचान, ये क्या हुआ, हर दिल नशे में सराबूर है ये भी मागे, वो भी मागे, हर कोई निशानी चाहे, कमसें जवानी मेरी बिना मोलके चिंक चिंकलां, ये आ हुआ, हर किए, कमसें पैर उन किपछ छी मेरी आ हर जीना हर नशे मेरी बिना मेरी बिना मेरी आ हर दिल तो घंधा, हर लिएए कलियों से सजी गुल्षन इस बगिया की सेर करा दे बहका ना महका दे कर दूंगा सारा हजाना तुम्हारे हवाले तू बदले में चुम्मा दे अस चुम्मा दे तन मत तुम्हारे हवाले में कर दूंगे करता फिकर क्यों है देवाना प्यार तुझे यार करूंगी इस तरह के तु हो जाएगा मेरा दिवन जिंग जिका जिंग जिका हाई दरिया ये क्या हुआ जिंग जिका जिंग जिका राम जान ये क्या हुआ हर दिल नशे में सराबूर है ये भी मांगे वो भी मांगे हर कोई निशानी चाहे कमसें जवानी मेरी बिनमोलके रामा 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 है क्या ये डिरामा पुई माहरों पुण्डों ने किया मेरा जीना हराम अरे बाग याचा बाग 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 ये कन्या नहीं पिशाच है पकड़ो उन्हें पकड़ो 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 उसे जाने नहीं देना है पकड़ो बागो जन्दी पिशांगरो पुर्ण पिशांगरो पिशाच को मारे बिना हम राज महल में वापस नहीं लोटेंगे तुमने हमें पिपे में बंद किया था हम तुम लोगों को उस पिपे में डालकर आग में छोग देंगे समझे यह बट्र हमारी चान लेना चाहते थे लोट आया तो मैं छोड़ूंगा नहीं तुझे अब चाहें कुछ भी हो जाए मैं इस तरह चूप बैटने वाला नहीं हूँ दो दिन बादी पूर्णी माहें मेरा विवाह रुख जाहिए मैं कभी नहीं चाहूंगा यदि आप विवाह करना चाहते हैं तो आपको राज सिहां सर्बर मैटना होगा किसलिए महराज शिग्रही लोटने वाले उस संतों ने कहा है लोटेंगे कहरें किन्तु लोटेंगे उनकी मृत्यू हुए इस बात का पूरावा भी तो नहीं है सर हाथ पेर कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए था यदि मिल जाये तो तब ही मैं महराज की मृत्यू की खोशना कर दूंगा तक तक तो हरी संथ राधा की संग मांसुरी बजा चुका होगा राधा के कक्ष में उस अपनी हद में रहिए आप राजगुरू है मैं भूल जाओंगा राजकुमार राजकुमार राधा के कक्ष में गया सुन लिया ना यहीं सही अफसार है चलिए उसे पकड़ते हैं अज वह नहीं बचेगा कल बस आखरी बार नाटक करना है उसके बाद आजाद हो जाएंगे क्या हुआ आप पर रो क्यों रही है पिताजी से मिलने का मन कर रहे हैं दो चार दिनों बाद वो महल में वापस आ ही जाएंगे आज रात को हमारी बोट का काम खत्म हो जाएगा और कल रात को जब सब सो जाएंगे तब हम चारो इस वामनपुरी से निकल जाएंगे हमारे वामनपुरी से निकलते ही यहां के सारे संकट हमारे साथ ही दूर हो जाएंगे आप मुझे छोड़का जा रहे हैं इस चमतकारी द्वेप के राजकुमारी को भला कैसे छोड़ कर जाओं यह देखिए अपनी जीवन साथी राजकुमारी को राजकुमार अपने साथ नाव में लेकर जा रहे है इसी तरह मैं और आप एक नाव में बैठकर आपके देश में जाएंगे वहां आपसी विवा करके मुझे आपक अपनावन करी रह जाएगा जरूर पुरी होगी अगर उपरवाला चाहे तो क्या ऐसा होगा हां होगा क्योंकि प्यार करने वालों के जोड़े स्वर्ग में ही बनते हैं का कहता हूं तोर दीजिए मैं कहता हूं डर्वाजा करो राधा कहीं अंदर वा अपना काम तो नहीं क बात करना है रादा में अंदर आकर तुम से बात करना चाहता हूं अ मैंने कहा ना मैं सनान्त करने चाह रही हूँ आप पीछाओ बात में आना नहीं पुरे वामन सामराज्य में मैंने तुम जैसे सुंद्री कभी नहीं देख लेगे क्या ढून रहे हैं नहीं कुछ भी तो नहीं तुम्हारे कक्ष में थोड़ी देर पहले कोई आया था क्या यहां तो कोई भी नहीं आया आप जाओ यहां से चला जाओंगा बैठो तुमसे थोड़ी दिर बात करनी है मुझे बच्पन में हम दोनों साथ खेला करते थे वो दिन तुम्हें याद है ना नदी में हम दोनों तेरा करते थे नहीं यहां पर मेरे और तुम्हारे अलवा अवश्य कोई और भी है बच्पन में हम उस बिल्ली के साथ खेलते थे उससे डर गए क्या अधि अरे मैं चाहिए राधा कहा चले गए मैं तो यहीं हूँ अब जाते हैं या नहीं मैं चला जाओंगा परन्तु मेरे जाने से पहले मेरी होने वाली पत्ली सुरक्षित है या नहीं यह देखकर चला जाओंगा कुछ समझ में नहीं आ रहा है जब से हमारा विवा हुश्चित हुआ है मैं जिसे भी देखता हूं जो उसको संदे होने लगता है हम इसे बारे में बात में बात कर लेंगे अभी कुछ आवाज आई ना नहीं तो इतनी बड़ी ट्रंकी यहां पर क्यों लागर रुखिया ग के लिए जानी से खेल रहे हो है फिर भी पताने क्यों मुझे मेरी आंको पर विश्वास कोई यहां है कि दिखाई नहीं दे रहा है आप स्नान करने देंगे या नहीं तुम स्नान करो राधा मैं तुम्हें देखता रहूंगा वीवा के बात यह सब होना ही है आप लोग यहां क्या कर रहे हैं गजेंद्र ने हमें ध्यान अकने के लिए कि अध्री को कोई रक्षा के लिए रखेगा क्या मारा नी चिंता न करें निश्ची तो कर जाएए यहां मैं हूना बेटी राधा अरे मां ज़र्दी चाहिए यहां से सब भी कड़ गया कबाब में ह यहां फिस्टी यहां नीवाला मुँमे आते-ाते रहते जरुड रही गई था मने तक भी क्या कर रहे हो मां मैंने कुछ गलत नहीं किया इस तरह अंदर आकर गलत नहीं कर रहे हो यह बात बाहर पता चलेगी तो लोग क्या सुचेंगे नहीं महारानी मैं मैं कुछ नहीं सुनना चाहती जब तक तुम दोनों का विवा नहीं हो जाता तुम इसके पास नहीं आओगे जाओ यहां से कि तुम अभी मुझे गलत समझ रही है तुम सनान कर लो बिटी ठीक है मां अजय कुछ भी हो जाए कोई हमें अलग नहीं कर सकता अगर प्यार सच्छा हो तो भगवान भी साथ देता है अगर भगवान हमारे साथ ना होते तो हम दोनों कभी नहीं मिलते क्या हुआ राधा अरे माई यही पर है अब कुछ नहीं माँ हाथ से विसल कर गिर गया माँ आप जाओ ठीक है बेटी आप दो ती अर्योग जरा अपनी बुद्धी पर जो डाली यह देख रहे हैं सिर्फ तीन लोग है यहां पर मतलब एक अब भी अंदर हैं आप अंदर बासरी बजा रहे थे क्या आप सिर्फ तीनी यहां है चाउथा कहां है आपकी समस्या क्या है हमें बताइए हम दूर कर दे मेरी समस्या आप लोगों से दूर नहीं होगी उससे दूर करने के लिए वो कहा है मुझे पता चलना चाहिए पता चलते ही उससे नजिता चबाने पर मजबूर मत करो, बोलो का है? हमारे स्वामी समाधी में है, हम भी उसकी समाधी बनाने आए आने वाली पूर्णी माखे दिन, मेरा और राधा का विवा है इस राज महल में महाराज की उपस्तिती के बिना राजकुमारी का विवा करना उचित है क्या? महाराज की उपस्तिती के बिना यदि विवा करना उचित नहीं है, तो मुझे महाराज बना दीजे फिर तो हमारे विवा में कोई बाता नहीं होगी न, क्यों राजकुरू? पर चलता हूं कल मिलोंगा कर देंजर स्वाहा सबसे ऊच्या मंत्र है यह क्या कर रहे थे रामेश और स्वामी ने बताया होगा ना वह सब रहने दो तुम भिक कैसे कहें स्वामी जी ने जल समाधी लें तुमसे नहीं पुछा राधा के कक्ष में तुम क्या कर रहे थे ये तुम क्या कर रहे हो इसे राज गुरू को दलबार दिखाने का क्या अर्थ है ये का है का राज गुरू राज गुरु के हत्या करने का कलंग मुझ पर ना लगे, इसलिए मुझे सच सच बताओ, मेरी राधा के कक्ष में तुम क्या करे थे, पानी के अंदर अपनी प्यास भधिक्या, रे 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 भगवान, ये क्या अन्या है, महरानी, वो क्या है कि महराज को वापस लाने के लिए मैं वो लाने के लिए गा, जो महराज से अधिक प्रेम करता है, उनके पूजा करने से महराज लोट आएंगे, इसलिए मैं राजकुमारी को तयार कर रहा था, तयार करो स्वाहा, बंग करो, स्वामी जी किसी अच्छे कार्य के लिए ही अंदर गए होंगे, जो कह रहा हूं सभी ध्यान से सुने महराज के लोटने तक राजगंदी मैं समालों यह कद्धी पर चलबाएगा करना है मेरी अनुमति के बिना ना कोई राज पहल में आएगा और नहीं कोई बाहर जाएगा ने इसे कह रहा हूं मेरा राजविशेख होगा और उसी ऑफसर पर मेरा और रादा का वीवाबी होगा अब इसे सारी थयारिया शुरू कर दो कि दूल राजविशेखुन और वीवाद के अफसर पर तुम भी रहोगे तरक शेष्च राजा धीराज भाहराज घजेंड्राज पढ़ार रहे हैं का नाम, बजानाम, शुरू किया जाए एं? करू लागों में एक है युव राजा वीरो के वीर है राजा ऐसे शुर्वीर है राजा राजाओं का राजा युव राजा मेरी हर बात जुदा मुझे जान पूरा जहाँ सूरस से लड़ जाऊंगा ऐसा कुछ कर जाऊंगा मुझसे जो टकर आये कोई मुझे जान पूरा जहाँ कहां है अमारी राज कुमारी वो आये और नाचे काए कि दीव तदीव तदेरे ना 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 तदीव तदीव तदेरे ना ना ढूंड रहे थी आंके जिसकी राहे सदियों से कौमर जन गिर नारी तेरी राहे सदियों से तुम जो मिल गए दीवन खिलके रब से बला और मागू ते जनक जनक जन बाज पाया लिया पैरों में सजना मिले हो तुम जो आत बजे है दिल के साथ जिल गए हर उमंग बजने लगे तरंग लगता है आज कल हर दिन नया नया ऐसा कभी मुझे पहले नहीं हुआ मन में मेरे नयन में अब तो कुछ दिन से रहते हैं तेरे खाबों के मेले सुन्दर शाशक राजा मेरे मन मोहक राजा विगन गनाशक बल्चाली महा बल्चाली युव राजा बल्चाली युव राजा बहाबली युव राजा तुम्दा हुआ नहीं कोई राजा राजा मेरी हर बात जुदा मुझे जान पूरा जहाँ सूर से लर जाओंगा ऐसा कुछ कर जाओंगा मुझसे जोट कर आए कोई यसा कोई सारी जग में कहा मेरी हर बात जुदा मुझे जान पूरा जहाँ पिशाचों के साथ मिलकर हमारे राजे पर राज करना चाहते हो कहां से आया तुम में इतना सास महराज महराज बनने के लिए मैंने यह सब नहीं किया मैं इकेवल राधा से विवा करना चाहता था सब कह रहे थे महराज की बिना राजकुमारी का विवाह नहीं हो सकता इस लिए मुझे ये निर्नें लेना पड़ा महराज ये बात है आप जब यहां नहीं थे तब यहां बहुत सी समस्याय आने लगी कहीं मेरा और राधा का पूजा से ही आप यहाँ पर सुरक्षित लोट पाए हैं काहे कि पूजा इन्हों ने हमें पीपे में बंद करके यहां संथ होने का नाटक किया और हमारे विश्राज के साथ के ला महाराज को बंदी बनाया हम सभी को इन चारों लोगों ने मुर्ख बनाया यह सोचकर मुझे लज्जा आ रही है इससे भी लज्जा जनक बात क्या है पता है यह लोग किसकी सहायता से इस राजमहल में पहुंचे हैं पता है अब तक हम जिसे अपने देश का गौरव मान कर चल आधर्णिये संत महात्मा जी तनिक जुकने का कश्ट करेंगे जुकने के लिए क्यान कूबर को काट कर भेग दो नहीं ने इक्षब आ कर दीजिए वो ग्यान कूबर नहीं है बना बनने के लिए हमने अपने पैर बांद कर रखें देख लीजे द्रोही कि इतना भी प्रयत्न कर लो इस दुर्ट से बाहर नहीं जापाऊगे कजेंद्र उन्हें पकड़ कर बांदो हमारी खुल देवी महाकाली के चड़णों में हम इनकी बली चड़ाएंगे बांदो जल्दी करो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी चलो जल्दी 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 चलो जल्दी हुक कि वकृकुचा को और हुल्ского टॉश्ट के है zumose एदना हमैने यही मारगे इन्हें यहां यही नहीं मारें के इन पिश्रा को हम महा काली को बलिष चड़ायं की एक टारी यही महाराज क्यार सिवह इन्हें महा काली के मंदिल के पास आखताखर बांदी इन मेरा प्राध्यों की हत्या करके सत्य की हत्या मत कीजिए वामन पूरी पर महा संकट शीगरी आने वाला है इन मेरा प्राध्यों कास्क्रासिव चाल इन रिंदुकीव शोल सुचार आने भाको अप्राध्यों की मत कल माद्य onboard शीघकश इन रिन लिसेल हlam कर दोड़ों लुड़ों लुड़ों वी जलनों भाल उपकेघरे वाल लुड़ों मुझ अजलने कर दो नात्व टॉड़ों कर दोимся है? मेरे प्रिय वामन पूरी के प्रजाजनों हमारे महाराज का अपरण करके उन्हें बंदी बनाकर रखने वाले यही पिशाच है इनके साथ और दो पिशाच आये थे जिने मैंने पहले ही मार दिया था आपके सामने खड़े ये चारो पिशाच राज कुमारी उनकी सखिया राजे के सभी लोगों के साथ विश्वास गार्द करते रहे इन पिशाचों ने महा अपराज किया है जो तनिक भी ख्षमा के योग्या नहीं है इसलिए इन पिशाचों की हमारी स्कूल देवी महाकाली के चड़ों में बली दी जाए यह हमारे महराज किया क्या है मेरी राध्या के साथ खेलता रहा पहले तुझे मारने से मेरे मन का शांती मिलेगी जब तक हम यहां है हम किसे को अपने राजगुरु की पत्वी छिन्ने देंगे क्या मुझसे मेरी पत्वी छिन्ने का परेणाम देख लिया अब यह हम इनके हाथ लगते तो यह हमें नहीं छोड़ेंगे हमारी हत्या कर देंगे यह सबीना बख्षी है पिशाच है तब ही यहां से बाद जाओ चाहिए पिश्छिक भाराच को हाथ खरेंगे बख्षाण से बीदेर फिए पहले सी उधरेंगेंगेए यह पिश्छिक फिए पिश्छिक भी आपूश्छिक भाणी सी ने आफिए ज़ित्वी तो इस वी प्रस्णिन चैनी फिख्वाव गाराच को बताओ कि आदेश दीजे महराज संप्रताय अनुसार जो पूजा पाठ हो रहे हैं उसे समाप्थ होने दो तभी इन पिशाचों को हमारे हाथों मृत्यू दंड देना महाकाली को बली देने के समान होगा और तभी हमारे राज की और प्रगति होगी अनर्थ हो गया महराज क्या हो गय जिन्होंने इस तरी का वेश बदलकर हमें मुर्ग बनाया वह वहीं पिशाच होंगे मैंने तो पहले ही बताया था वो पिशाच इनी पिशाचों को बचाने आया होंगे वो भी इनी चारों के साथ ही होंगे चाहें कुछ भी हो जाए हम उन्हें नहीं छोड़ेंगे उन पि मैचल! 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 रखी रहाँ जो पांफ टुपर्ट हुआँ एक और र or कि अपे औरी आरु इक युट गांप तरेह टुट आर कि अपे टो आर कि अर्वे टुटन खुटेी और दुटाँ कि अ अर लाँ हुआ! हुआ हुआ हुआ... हुआ हुआ! कि वह लुट पर आखर मुझे बचा लिए उनके पास बहुत भाएंकर अस्त्र शस्त्र है महाराज एक काम करते हैं उनके शस्त्र चिन कर लेए अगर हम आ गये तो हम जीवित नहीं बचेंगे उनका ध्यान भटका कर लाने होंगे कि तुमका ध्यान कैसे भटका है अगर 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 उन्हें एक एकर के ले जाओ कि आप सभी प्रताजन के सामने इन चारों पिशाचों को हम मृत्यू दंड देते हैं नहीं कि फॉड़िये अपर यहां से इस सब का मूल कारण तुम ही हो तुम राधा की शकी हो इसलिए तुइट रहे हैं तुम्हारी बली चड़ाते तो अच्छा होता विखांद दिजी किन दोब्ट दिजी तुम्हें देखना उगा इन पिशाचों के सरों को कटते हुए त नहीं तुम्हारा दंद होगा नहीं है रूप चाहिए रूप चाहिए महाराज अदर्थ हो गया वह पीशाज हमारे लोगों को मारते जा रहे हैं हमारी स्रियों के साथ अत्याचार कर रहे हैं महाराज ए प्रभू महाराज वो अस्तर शेस्तर नहीं है वो बंदु के होगी मेरा कहना मानिये इस तरह आप उन लोगों का सामना नहीं कर पाईगे शान्त रहो महराज ये समिन पिशाचों की चाल है हमारा उनसे कोई संबन नहीं है हमारी बात का विश्वास कीजिए हमने सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए आप से जूट कहा था हमें एक शमा करके आप हमें जाने भी देंगे तो हम अपने देश पहुचेंगे या नहीं य जानते हैं महराज शीग्रे कुछ कीजिए नहीं तो गजेंद्र को आप बचा नहीं वाएंगे आप क्या सोच रहे हैं वहां राजकुपर के प्राहर संकटने हैं महाकाली है हमें आप क्या करना चाहिए किसी तरह से राजकुपर को बचाईए हमें किसी नहीं थे के थाउस आपको अद कुड़े हैं तो या बच्चा समझतर मैं चूप रहा और तो मुझे मारने चला था अपर हो बाब लाओ! कि अबढ़े है? अबढ़े हैं प्रविश भाई मुझे लगता ही एक जेंदर को मार डालेंगे साले पटले ने अब तक हमें इतना परिशान किया बरने दो से नहीं हमें इसे बचाना जाए तब ही हम इसकी मदद से यहां से बाहर निकल पाएंगे उसे बचाने के चकर में हमारी जान जाएगी यह गया जदी में हुआ अचाने मुघा घ्रॉंगा जाए हुआ है, लुक्त को बात जाए है जाए है तोई भी मार देंगे तुमी तो थे रहे जी हमारे लोगों को बचाव अब कुदी माना जाए है पिर भी यार उरे किसी तरह बचा नहीं होगा थे अपड़ा हम अपचा चुकी एपने कियो क्षरायो आए अपड़ी है जो वागे शोजे कि अपड़ी जो आपड़ी है कॉर आपड़ी अपड़ी क्षिखरा गोटे दोता कि आप दोते है यह हम अपड़ी को माई प्रभाई टॉत घं़ने के भी ने आजे छोडो जारा पता हो क्या हुआ? शुक्रिया बड़े भाई! श्वीवक्त पर आए! बत्ती बात का निशी निशे! तह एकंशा प्रिय्वत्व्यकुट्ट्ट्थ जिसर्च अब hasnे जारे जाए अभर बिध्यक अप्र एक कि कि अब हशो पाँ अएका किरोत्ट्ट्वक जेल पुड़ पुले कि vision तो आयरो तो ना तू बचे का और ना ही तरह खांडार बचे का एक बम लागर डाल दूगा ना तो यह आइलेंड के तू ने दिखने वाला मेरे सामने भैचा इसलिए भोता हूँ पहले नहीं पहनी है क्या पहले कहजा तो मैं तुझे बैटसे के लिए नहीं बोलता क्रिछ झाले युट बुδू हलसे तो मैं थाओ़िए जो लगैक पूिए जो फूँ एम आख़िए इका जो जो हुएएएएएएएएएगएएएएएएएएएएए murders इस तरह अपने पर संकट पर संकट क्यों आ रहें तंधरत के कारेंस में आपने कितनी बार कहा यग्य करवाने से सब कुशल होगा यह कि नुद में हम तुम्हें डाल देंगे दुबारा यह कि मत कहना लगता है राज महल लॉटने में हमारी भलाई है कि इनने से कुछ पिशाच महां भी गया है माराज कि अब अप्रिवार लाना भूल गया नहीं तो दोचार को हम नहीं मार देते हैं इन जह पिशाचों में से हरी सबसे अच्छा पिशाच है मैंने तो आपसे पहले ही का था वो बुरा नहीं है वो बहुत नेख है कर दो इन गाए कर दो है अटाश कि अग्सक्राइब श्रतक को सतर्वेस कि अबने थाश्य के अबश्य है कि अदो आउर इस दो पहते हुए है हां व्यारे दो पर पर और जो श्रतक है मैं राजगूर नहीं हूं, भागों उसे बंगा मतले, अब जैकी चाहिन के खाणनान का हूँ उतर देख, क्या हूँ, अपने राम और शाम हो यार, अपने राम और शाम है थोड़ो पुझे थोड़ो फाइख बुझे जोड़ो एक के साथ दो शान फॉर इस भी शोड़ो फिर इचेट मुझे प्चाले को तो अलिए 10 यह संले मेरे आदें पिसनें आधी puta मुझे पंचा और कँष्ब करान हादु हुआ है मुझे थे उपरा इसे हुआ हुआ है पाशाए सेल विरिया पाशिर को तेस झाली दूस शाले यहां तुछ सीँ पश्माह नाद donate नाद कि अ करमा का ने डाहे नाद करक्ता है अब जहां भी ते ठीक है लेकिन यह अगर फोड़ी देर मेरे उपर और रहा तो में मुद भीखाने के लाइब नहीं रोंगा अरे तेरे घर पे मा बहन नहीं है क्या अरे इसे उठा यार शाले के अनल कितनी हमस भरी है अरे शाले मेरी इजब भादें की सब्सक्राइब आरे मा बाल गारे आरे बाल गारे रहे अरे ऊपराइब अरे इजब आरे आरे चहाले अरेज़ आरे पर यह ज़ात ज्याँ इस वादा फोड़ी पादेन आरे अरे जया ठाहकतो है जम जम आब जख से औरे का जब जया कि यूखं जया जब ओब ची अवच़ हाई जब जब जफ़ जया हईव! हईव! क्पिटर्ब ऐख स्पार्म पार्ट QTB एख सोग मैंJust ऐख अतitos एक फिशाज को तिखाते हैं जोड़ देख रहे हैं हमिह के महाराज है पिता जी है संतो हमें बचाओ महाराज राजकमार नहीं रहें तो यह वामन पूरी राजयानाथ हो जाएगा हमें बचाओ है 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 हमारे राज के गंधर्व ने हमारा साथ छोड़ दिया आज हमारे वन्ष का सर्वनाश हो जाता आपने हमारी रक्षा कि आप देवता हैं इसके बदले आप जो मांगेंगे हम देंगे हैता है और क्या मांगेगा राजा कि बेटी का हाथ मांगेगा सोच रहा हूं मैं भी इसका हाथ मांग लूँख आपका मन हम से क्या मांगना चाहता है हम जानते हैं हमारी बेटी राधाई ना इसका फैसला करने का अधिकार सिर्फ कजंद्र को है नहीं मारत नहीं आप राजकुमारी को यहां से भेज देंगे पर इस वामनपुरी पर इससे भी बड़ा संखटाएगा महाराज हमारे भागय की देवी किसी और को दान में मत दिजिए राजकमार आप अभी दिन देखने के लिए मैंने तुझे जरण दिया था तो मुझर अपने देश को छोड़कर सुखे रह पाऊगी बेृती राधा हमें छोड़कर मत जाओ बेटी हम है कि मुझे शमा कर दिजे राधा नहीं राधा आप सबके मन को दुखा कर मैं भी इस राज्य की संपति को नहीं ले जाना चाहता आपकी भाग्य देवी आप ही के पास रहेगी महाराज हम इसी नाव में चले जाएंगे घर पहुंचेंगे की नहीं पता नहीं लेकिन जब तक मेरी सांसे चलेंगे आप सबकी याद मेरे मन में रहेगी चलता हूं चलना रुख जाओ कितना धैरिया है तुम्में हमारे ही देश में आकर राजकुमारी के मन को चुरा कर शांती से ले जाओगे और हम तुम्हें जाने देंगे क्या जदी मैं चाहूं तो तुम सब के टुकड़े टुकड़े करके समुद्र में फैक सकता हो लोगों का निर्णे तो तुमने सुन लिया लेकिन इस राज्य की भलाई के लिए मेरे प्रती जो लोगों का विश्वा से उसके लिए कह रहा हूं गंधर्व के प्रेम को मिटाया इ यह भी भूल दौरा के अपने लोगों पर कोई और संकट नहीं लाना चाहता है कि जिस दिन से राधा ने तुम्हें अपने मन में बसाया उसी दिन से वह तुम्हारी पत्नी हो गई है गजेंद्र केवल गजेंद्र नहीं सर्वस्त्रेश्ट पराक्रमिक गजेंद्र नाथ पर छोड़कर जाओ इसके अनुमति हम नहीं देंगे इसे अपने साथ ले जाओ तुम्हारी इच्छा अनुसार सब खुशली हुआ अब तो खुश हो ना ठीक है ना रही महाराज माना कि हम कदमें आपसे उंचे हैं लेकिन त्याक की भावना से और मन से आप बहुत उंचे और महान हैं हाँ झाल झाल